नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि सेलिकोकसिप कैपसूल का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है सेलिकोकसिप कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और सेलिकोकसिप कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहाँ भी डिसकस करेंगे कि सेलिकोकसिप कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में सेलिकोकसिप कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। सेलिकोकसिप कैपसूल का उप्योग दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ा से सूजन आ गई है, तो सेलिकोकसिप कैपस के साथ साथ सूजन को भी कम करती है। Ke Griffices M का उप्योग सिरदर्ध होने पर मासपेशियों में दर्ध होने पर जोडों में दर्ध होने पर दातों में दर्ध होने पर कमर के दर्ध कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडिशन्स में सेलिकोकसिप कैपसूल का उप्योग किया जाता है इसके अलावा रूमेटोड अर् 200 mg की strength में available है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि सेलिकोकसिप कैपसूल की वजह से क्या side effects हो सकते हैं सेलिकोकसिप कैपसूल के सामान्य side effects में बधजमी, पेट में दर्द, पेट में जलन, कब्स, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, दस्त और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं ज्यादा लंबे समय तक सेलिकोकसिप कैपसूल को लेने से किड्नी व लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती हैं इसके अलावा लंबे समय तक या ज्यादा खुराक में सेलिकोकसिप कैपसूल को लेने से पेट में ब्लीडिंग, पेट में अलसर या गेस्ट्रोंटिस्टाइनल परफोरेशन हो सकती है। गेस्ट्रों टेस्टाइनल परफोरेसन होने पर पेट या आंतों के अंदर छोटे-छोटे छिद्र हो जाते हैं। और लंबे समय तक सेलिकोकसिब कैपसूल का सेवन करने से दिल का दौरा और लखवा लगने का विस्क भी अधिक हो जाता है। अगर आप सेलिकोकसिब कैपसूल का सेवन कभी कभार करते हैं, तो ऐसे में ज्यादातर व्यक्तियों में कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। अगर आप सेलिकोकसिब कैपसूल को दिन में कई बार या ज्यादा लंबे समय तक लेते हैं, तो ऐसी स्थिती में सेलिकोकसिब कैपसूल की वज़ँ से साइड इफेक्स होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि सेलीकोक्सिब कैपसूल को कैसे लेना रेक्मिनडेड होता है। आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुत में सेलीकोक्सिब , 100 गैपसूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्टर सेलिकोकसिप कैपसूल की डोस को बढ़ा भी सकते हैं। कुछ व्यक्तियों को डॉक्तर केवल दर्ध होने पर ही सेलिकोकसिप कैपसूल को लेने की सलाह देते हैं। सेलिकोकसिप कैपसूल की खुराक, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए सेलिकोकसिप कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना सेलिकोकसिप कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि सेलिकोकसिब कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में सेलिकोकसिब कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्मी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर सेलिकोकसिब कैपसूल को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना सेलिकोकसिब कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका सेलिकोकसिब कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।